नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आप सभी का Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से। मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और हम कर रहे हैं परीक्षाओं की तैयारी। हमारे प्लेटफॉर्म पर आपको एग्जाम सीरीज मिशन 2023 के नाम से Abhipsa के प्रयासों का जो है पूरा का पूरा लोड मिलेगा। यहाँ पर जो है आप हमारे एप्लीकेशन से कुछ स्पेसिफिक फैसिलिटीज़ जैसे कि शॉर्ट नोट्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और माइंड मैप, ये सारी चीज़ें एक्सेस कर पाएंगे। लेकिन यदि आप हमारा वीडियो जो है देख रहे हैं यूट्यूब पर तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों को भी ज़रूर बताएं कि यहाँ पर हो रही है परीक्षाओं की तैयारी। चलिए आगे बढ़ते हैं। हम PYQ discuss कर रहे थे। जैसा कि आपको पता है कि हम लोगों ने बहुत सारे प्रश्न पहले भी देखे हैं और इसी सिलसिले में जो है आज हमारा अगला प्रश्न क्या है। देखिए, लेंस मेकर्स फार्मूला के बारे में बात की जा रही है और ये हमको प्रूव करना है। चलिए जल्दी से जो है एक डायग्राम बना लीजिए और इसके साथ साथ तैयारी शुरू कर दीजिए। तो हमारा डायग्राम जो है शुरुआत होती है एक लेंस से। इस लेंस के जो है आसपास जो है हम लोगों ने क्या किया है, आइए देखते हैं। यहाँ पर जो है एक हमारा सोर्स है जिसको हम लोगों ने ओ कहा। यहाँ से जो है लाइट की किरण जो है यहाँ निकलेगी और उसके बाद में इससे टकराने के बाद में इसका जो है क्या होगा कि अपवर्तन होगा और इसका जो है पहला प्रतिबिंब जो है बनेगा इस बिंदु पर। चलिए, प्रतिबिंब जो है बन रहा है, इसलिए जो है हम ये लाइन डैश वाली बना लेते हैं। यहाँ V1 पर जो है प्रतिबिंब बनेगा और उस प्रतिबिंब के कारण जो है द्वितीय सरफेस में जो है यहाँ V पर जो है प्रतिबिंब बनेगा। अब आप समझने का प्रयास करेंगे तो आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी। सबसे पहले देखिए कि ये बिंदु O है, ये V है, ये V1 है, ये जो दूरी है ये V1 दूरी है और ये जो दूरी है ये V दूरी है, प्रतिबिंब की दूरी है। अब आप समझिए कि प्रकाश की किरण गई, प्रकाश की किरण गई तो पहले माध्यम का जो है अपवर्तनांक म्यू वन है जो कि दूसरे सघन माध्यम का अपवर्तनांक म्यू टू में जाती है। ऐसी स्थिति में क्या होता है, प्रकाश का अपवर्तन होता है और वह उस विरल माध्यम से सघन माध्यम की ओर जाने के कारण अपने अवलंब से मतलब अपने मार्ग से विचलित होकर अवलंब की ओर झुक जाती है। अवलंब की ओर झुक जाने के कारण जो है उसका जो प्रतिबिंब बनेगा वो प्रारंभिक प्रतिबिंब कुछ इस प्रकार से बन रहा होगा we one के पास में। लेकिन हुआ क्या कि क्योंकि अब जो है प्रकाश की किरण को दोबारा से सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाना है, इसलिए दोबारा से अपवर्तन होगा और इस बार जो है ये जो दूसरे माध्यम के बीच में जो है जो हमको अभिलंब नजर आएगा, यहाँ पर प्रकाश की किरण उससे दूर हटती हुई नजर आएगी और इसके कारण वह प्रतिबिंब थोड़ा और बेंड होकर के वी पर बनेगा। अब इन दोनों घटनाओं को हम एक साथ जोड़कर देखेंगे और हमें जो है यहाँ पर लेंस मेकर फार्मूला मिलना चाहिए। चलिए देखते हैं। तो हम लोगों के पास में एक सूत्र है और हमारा सूत्र क्या कहता है ये देखते हैं। हमारा सूत्र कहता है कि म्यू टू बटा वी वन, म्यू टू बटा वी वन ऋण म्यू वन बटा, अब जो है इसका प्रारंभिक प्रतिबिंब म्यू टू बटा वी डैश या वी वन ऋण म्यू टू बटा यू और ये बराबर होगा म्यू वन नहीं म्यू टू ऋण म्यू वन और बटा आर के बराबर, जो कि आर वन है। ठीक है, आपको यहाँ पर समझ में आया क्या कि दूसरे माध्यम के अंदर जो प्रतिबिंब बन रहा होगा उसकी दूरी और पहले माध्यम में जो है उसका अपवर्तनांक म्यू वन है तो यू और ये जो है म्यू टू बाई ये जो है हमको पिछले वाले जो है वीडियो में हम लोगों ने ये सूत्र देखा हुआ था। इसी तरीके से जब दूसरी बार अपवर्तन होगा तब क्या होगा, दूसरी बार अपवर्तन के समय में यहाँ पर हो जाएगा म्यू, अब देखिए यहाँ पर जो है म्यू वन बटा वी ऋण म्यू टू बटा वी वी वन बराबर mu one minus mu two बटा आर टू। अब ऐसा क्यों हुआ, आप समझने का प्रयास करें। पहले माध्यम म्यू वन से जब प्रकाश की चाल गई तो प्रकाश जो है दूसरे माध्यम में प्रतिबिंब बनाया वी वन और यहाँ पर हम लोगों ने सूत्र यूज किया म्यू टू वी वन ऋण म्यू वन बटा यू बराबर म्यू टू ऋण म्यू वन बटा बटा आर वन, और आर वन जो है इस वाले सतह की वक्रता त्रिज्या है। इसके बाद में इसके अंदर जो है जैसे ही प्रकाश की किरण बनी, यहाँ पर वी वन में प्रतिबिंब दिखाई देना चाहिए था, लेकिन प्रतिबिंब को मतलब यहाँ पर किरणों को दूसरी बार भी अपवर्तन से होकर गुजरना पड़ा और यह अपवर्तन अब यहाँ पर जो है बन गया म्यू वन बटा वी, क्योंकि इस ये जो है विरल माध्यम में यानी कि वायु में है, तो जो माध्यम बटा वी ऋण म्यू टू बटा वी वन और ये किसके बराबर हो गया mu one minus mu two बटा आर टू के बराबर हो गया। अब अगर हम इन दोनों को जोड़ देते हैं, अब अगर हम इन दोनों को जोड़ देते हैं तो जो चीज़ें कटती हैं वो कट सकती हैं। तो यहाँ पर देखिए म्यू टू बटा वी वन यहाँ पर धनात्मक है और यहाँ पर ऋणात्मक है, ये दोनों कट जाएगा और हमको मिलेगा म्यू वन बटा वी ऋण म्यू टू बटा नहीं बटा म्यू वन म्यू वन बटा यू, और यहाँ देखिए तो आपको यहाँ पर म्यू टू बटा म्यू टू ऋण म्यू वन दिखाई दे रहा है और यहाँ पर म्यू वन ऋण म्यू टू दिखाई दे रहा है। तो हम इसको ले लेंगे म्यू टू ऋण म्यू वन, और यहाँ पर देखिए यहाँ पर हमको मिल जाएगा एक बटा अब म्यू वन, तो एक बटा आर वन ऋण एक बटा are to. ये एक सूत्र की स्थापना हो गई। अब यहाँ पर जो है हम क्या कर देखते हैं कि यदि हम जो है हर एक जगह बटा म्यू वन कर दें, मतलब यहाँ पर भी जो है हम बटा बटा म्यू वन कर दें और यहाँ पर भी हम बटा म्यू वन कर दें, तो हमको क्या दिखाई देगा, हमको दिखाई देगा एक बटा वी ऋण एक बटा यू बराबर म्यू टू बटा म्यू वन ऋण एक, और यहाँ मिल जाएगा एक बटा आर वन ऋण एक बटा are to. अब यहाँ पर म्यू टू बटा म्यू वन क्या होता है, ये तो अपवर्तनांक के बारे में मतलब सापेक्ष अपवर्तनांक हो गया। तो यहाँ से मिला हमको एक बटा वी ऋण एक बटा यू बराबर म्यू ऋण एक, और यहाँ मिल गया एक बटा एक बटा आर वन ऋण एक बटा are to. ये जो है आपको समझ में आ गया। अब इसका जो है दूसरा हिस्सा देखते हैं। यदि हम इस सूत्र को यहाँ ले लें, यदि हम इस सूत्र को यहाँ ले लें, क्या है भैया सूत्र, एक बटा वी ऋण एक बटा यू बराबर म्यू ऋण एक और बटा एक बटा आर वन ऋण एक बटा are to. अब जो है यहाँ पर जो है हम यदि ये मान लें कि अगर हम अपना जो वस्तु है उसे हम जो है फोकस बिंदु पर रखें, मतलब यहाँ पर जो है ये फोकस बिंदु पर आ जाएगा, तो भाई फोकस बिंदु पर एक बटा ऋण एफ ये जो है फोकस बिंदु पर रखें तो हमको उसका प्रतिबिंब कहाँ नजर आता है, उसका प्रतिबिंब अनंत पर नजर आता है। और इस स्थिति में भी म्यू ऋण एक बटा एक बटा आर वन धन नहीं ऋण एक बटा are to ये हमको नजर आएगा ही आएगा। तो ऐसी स्थिति में इसका मान क्या हो जाता है, इसका मान हो जाता है एक बटा अनंत का मान हो जाएगा शून्य, और ये ऋण और ये ऋण जो है हो जाएगा। तो अब हमको देखते हैं कि इस जगह में भी जो है हमारा दायां हाथ साइड, मतलब दाएं हाथ का जो है हिस्सा और इस जगह में भी दाएं हाथ का हिस्सा, ये दोनों बराबर है, तो ये संख्याएं भी बराबर होंगी और इसलिए हमको मिलता है एक बटा वी ऋण एक बटा यू, और ये किसके बराबर हो जाएगा, एक बटा एफ के बराबर हो जाएगा। और ये ही तो हमें सिद्ध करना था, तो ये हमारे से सिद्ध हो गया। तो ये वाला प्रश्न आपसे कब पूछा गया था, देखिए यहाँ पर प्रश्न के बारे में जो है जो है एक बार हम दोबारा चर्चा करते हैं। तो हमको यहाँ पर देखना था एक बटा एफ बराबर म्यू ऋण एक बटा म्यू ऋण एक और एक बटा आर वन ऋण एक बटा are to, ये पहली जो है स्थिति थी और इसी से जो है आपको लेंस मेकर सूत्र की स्थापना कीजिए भी कहा जा सकता था। तो लेंस मेकर सूत्र की स्थापना में हम लोगों ने देखा कि एक बटा वी ऋण एक बटा यू बराबर एक बटा एफ, ये जो है हम लोगों ने एक तीर से दो शिकार किया। हम इसका भी उत्तर दे पाएंगे और इसका भी उत्तर दे पाएंगे। 2019 में पूछा गया प्रश्न है और हमारे लिए महत्वपूर्ण है, तो हम लोगों ने ये चीज़ें सीखी। इसी तरीके से हम अगली वीडियो में भी एक और बहुत महत्वपूर्ण चीज़ सीख पाएंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।